हेलो मैं राजेश कुमारविंद मैं एक वीडियो बना रहा हूं यह वीडियो है पूजा से ही संबंदित है पूजा लोग करते हैं उस पूजे के ही संबंद में मैं बताने जा रहा हूं कि पूजा जो करते हैं पूजा जो किया जाता है इस पूजे में जो एक मुख्य बात और है पिछला वीडियो में पूजा से संबंदित मैंने कुछ बात बताया था लेकिन जो पूजा किया जाता है इसमें बहुत एक महत्मूर्श जोती है भागवान का फोटो या मुर्थी का मुख्य किस दिशा के तरफ होना चाहिए ये हम लोग के जो धार्मिक पुस्तक पुरान हैं उनमें ये सब लिखा हुआ है कि भागवान का मुर्थी हो या फोटो हो उनका मुख्य किस दिशा के तरफ होना चाहिए तो इसमें बताया गया है धार्मिक कुष्टकों में लिखा गया है कि भगवान का मुख पुर्व दिशा याने पूरब दिशा के तरफ मुख भगवान का जो मूर्ति हो फोटो हो उसका रहना बहुत ही अच्छा माना गया है या ज़िए पूरब दिशा के तरफ किसी कारण बस नो हो पाए उनका मुख तो उत्तर दिशा के तरफ उत्तर दिशा होता है ये भी एक भगवान का मुख के लिए जो भवान का मूर्ती हो, फोटो हो, उसका मुख उत्तर दिशा की तरफ भी बहुत अच्छा माना गया है, धार्मिक उस तक पुरानों के नुशार, उत्तर दिशा भी बहुत अच्छा माना गया है, तो इसलिए इस बात का जो लोग भी पुजा करने वाले लोग हैं, जो जिन लोग से यही हमारा ग्यान का मिन बात जो आप तक पहुंशाने का है यह मैं पवजाने की कोशिश कर रहा हूं यूट्यूब चैनल के मार्धिम से आप जो लोग नए होंगे सब्सुराइब कर लिएगा पुराने लोग होंगे तो बहुत रोज शुक्रिया बहुत रोज थन्य होना चाहिए तो दो अच्छा दिशा है यही जो पहले बताया पूरब दिशा या उत्तर दिशा के तरफ जैसे देखिएगा कि भागवान का जो भी मंदीर का दर्वाजा होता है या तो पूरब होता है या तो उत्तर होता है जिदा दर्वाजा रहता है उधर ही भागवान का मुख भी मूर्ति का रहता है अक्षर ऐसा देखा गया है कि पूरब दिशा के तरफ दरवाजा है तो मूर्ति का मुख भी पूरब दिशा के ही तरफ होता है यदि उतर दिशा के तरफ मुख है दरवाजे का जो मुख उतर दिशा के तरफ है तो भगवान की जो भगवान देवी देवताओं जिनों की जो मुर्तियां हैं तो उसका भी मुख उतर दिशा के ही तरफ होता है तो ये एक बहुत महत्पून ग्यान है आप सभी लोग इस ग्यान का फालो करेंगे तो आपके लिए अच्छा ही रहेगा पूजा में बहुत लोग है कि दूग दसांग अगरवती कपूर या होम दसां या खपर बहुत लोग देते हैं पूजा पाट करते हैं लेकिन कुछ ऐसी वियो अस्थाएं हैं जिसमें पूजा पाट करना बहुत मुश्किल हो जाता है जैसे बहुत लोग कमजोर हो जाते हैं बुढ़ापे में जो उद कर चलना फिरना चलने फिरने में जो परिशानिया होने लगती हैं या नहने दोने में तो हो शके तो मन में भगवान का नाम, भगवान का नाम ही नाम भी लेना बहुत अच्छा है यदि सोते, बेड़ते, उुपते कोई भी काम करने जा रहे हैं या भोजन करने जा रहे हैं या कभी भी यदि भगवान का नाम आपको याद आ रहा है तो याद रखना चाहिए क्योंकि कोई भी काम करते हैं तो भगवान का नाम से शुरू करें या वीश में भी भगवान का नाम लेकर के मन में गुन-गुनाते रहें और मुश्कुराते रहें क्योंकि यह पूझा पात है यह बहुत ही इंसान के दिमाग के लिए बहुत ही आवश्चक है क्योंकि जीवन में इंसान के जीवन में बहुत ही भाग दोड इस जिन्दगी में दिमाग को रेष्ट जब दिन ही मिल पाता है। इंशान अपने काम के लिए अमेशा मैक्सिमम दिमाग को अपना यूज करते रहते हैं। इसलिए थोड़ा भगवान में लीन होने पर एक दिमाग को एक अलग ही धंकारेष्ट मिल जाता है। लोग सोते हैं तो दिमाग और सरीर को रेष्ट मिल जाती है और सरीर को उर्जा प्राप्त हो जाती है। इसलिए जिस किसी को यह दियाशा हो कि उनको चलना फिना मुश्किल है तो बस भगवान का नाम लेते रहें। वही अच्छा है। उससे भी कल्यान होगा। या मांसिक भी पुजा किया जाता है। मन में भी पुजा किया जाता है। जैसे कोई ब्यक्ति स्वया है। मालिजे बुद्धा हो पुनाना हो जो कि चल फिर चलने फिलने और नहाने धोने में जात दूसरे के आश्रित हो। तो मन में ऐसा सोचे कि भगवान मैं नहा लिया हूँ। नहा लिया हूँ। नहाने के बाद कपड़े बतल करके भगवान के लिए मैं जल ले करके जा रहा हूँ। जैसे सिर्जी को चड़ाना है तो सिर्जी के लिए जल ले करके जा रहे हैं। आप उनको चभा रहे हैं धूब बत्ति अगर बत्ति कर रहे हैं पूरुश में तो इस्तरी हैं तो अपने हिसाब से जैसे घर में पुजा करती होंगी या करते होंगे तो जो घर में पुजा है तो आप घर में भी ऐसे सोच शकते हैं लेकिन एक मंदिर है, मंदिर बहुत अच्छा माना जाता है, घर में मंदिर दूर होने के वज़े से उसलों को ज़्यादा दिकत परशानिया होती है, इसलिए घर में ही पुजा का प्रविधान हो गया कि नहीं, घर में भी पुजा किया जा सकता है, मन से, दिल से, भगवान को कहीं से भी याद करिएगा कहीं से भी पूजा करिएगा तो पूजा अगवान को मिल जाता है इसलिए आप सभी लोग जो लोग जिनलों के बारे में कह रहा था कि जो लोग शोय बैठे हैं मांसिक भी पूजा कर सकते हैं मन में सोचें कि हम नहा लिए नहा करके बैठ करके दूप दीप अगरबती कर रहे हैं मन ही मन भी न बोले तो भी उतना ही उन्य की प्राप्ती होती है या आप रुपिया पैसा लगा करके दूप दीप अगरबती करें या मांसिक पूजा करें मांसिक पूजा में भी बहुत ही पुन्य प्राप्त होता है तो यह सब पूजा पाट की दो लाइने हैं यह बहुत अवश्यक है इंसान के लिए पूजा पाट करते समय उसमें एक बहुत ही एक और महत्मूर चीज है जो लोग पिछले वीडियो में भी मैं बताया था लेकिन उसको मैं फिर से दोबारा बता रहा हूँ कि जो पूजा में जो दीपक का जलाना होता है जो लोग जलाते हैं दीपक उसका बहुत बहुत बला योगदान होता है कि कि किस दिशा के तरफ आप उसको जला रहे हैं तो जिस प्रकार भागवान का मुख पुरव दिशा या उत्तर दिशा के तरफ होना चाहिए, उसी प्रकार दीपक का भी मुख पुरव दिशा के तरफ या उत्तर दिशा के तरफ जलाएं यदि आप लोग हो सकता है कि भागवान का फटो किसी कारण वस किसी समस्या के वस जगह पर्याप नहों हो या किसी कारण वस भागवान का मुख किसी दूसरे दिशा के ही तरफ हो फिर भी फुजा करते से में जो दीपक जलाएं वो दीपक को हमेशा पूरव या उत्तर दिशा के तरफ उसका मुख करें जैसे उसकी बाती लगाई जाती है जिस तरफ बत्ती उसको आग से जलाई जाती है जिसकी नारे पर बत्ती रहती है तो जो जलाई जाती है उसका मु पूरव या उत्तर दिशा के तरफ जरूर करिएगा इसे बहुत ही फायदा होता है इसमें पूचापाट में एक और मात्पून बात बताने जा रहा हूँ यदि आप लोग चाहते हैं कि घर में सुख्ष शांती संव्रिदी बनी रहे तो बनी रहे तो हर एक अमवश्या के दिन घर की अच्छी तरह सफाई करके बेकार शमान जो भी कुड़ा करकट हो उसको जो है की सफाई करके कम से कम एक दिन के लिए उसको भर से बाहर अगल बगल कहीं निकाल देजिए ताकि जैसे बेकार शमान हो घर में न रखें कच्ची कच्ची लस्ची का छीता दे करके अगर पत्ती जलाएं और पुजा पाट करें अमवश्या का दिन और अमवश्या के दिन और पूनिमा का दिन ये बहुत अच्छा दिन होता है वीडियो काफी लंबा हो गया इसलिए अब वीडियो को अब लंब को अब लंब को अब लंब को